एक व्यूअर का क्वेश्चन है कि डिस्पोज ऑफ क्या है, तो आइए फ्रेंड्स उनकी कंफ्यूजन को खत्म करते हैं। क्योंकि डिस्पोज ऑफ का मतलब होता है खत्म करना या ठिकाना लगाना। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो इस लाश को ठिकाने लगा दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे dispose of this dead body, यानी इस डेड बॉडी को ठिकाने लगा दो। अगर आपको कहना हो सबूत मिटा दो या सबूत खत्म कर दो या सबूत को ठिकाने लगा दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे डिस्पोज ऑफ the evidence, यानी सबूत को ठिकाने लगा दो या सबूत को खत्म कर दो। अगर आपको कहना हो अपने विरोधियों को खत्म कर दो या अपने विरोधियों को ठिकाना लगा दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे डिस्पोज ऑफ your opponents, यानी अपनी विरोधियों को खत्म कर दो या उनका ठिकाना लगा दो। अगर आपको कहना हो इस पुराने सिस्टम को खत्म कर दो या इसका ठिकाना लगा दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे dispose of this old system, यानी इस पुराने सिस्टम को डिस्पोज ऑफ कर दो, यानी ठिकाना लगा दो या खत्म कर दो। अगर आपको कहना हो चलो इस बात को खत्म कर दो, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे डिस्पोज ऑफ this matter, यानी चलो इस बात को खत्म कर दो। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको डिस्पोज ऑफ का मतलब समझ में आया कि जब आपको कहना हो किसी चीज को खत्म कर दो या उसका ठिकाना लगा दो को बोलने के लिए आप कहेंगे डिस्पोज ऑफ। यहाँ मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करें, मैं जल्द आपके क्वेश्चन पर वीडियो बनाऊंगा। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।